Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो सभी का स्वागत है और हम यहाँ पर करने जा रहे हैं KVS 2023, 2023 PGT maths का सॉल्यूशन। ओके, तो आइए देखते हैं, करते हैं KVS 2023 PGT maths का सोल्यूशन। तो सबसे पहले आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 81, कह रहा है कि relation R is given by x comma y, x plus y greater than is 8, okay, x is greater than 8 and y is, uh, sorry, x belongs to A, y belongs to A, then the set of ordered pair in R। तो आपसे बोला जा रहा है कि देखिए x प्लस वाई की वैल्यू जो है 8 से बड़ी है, आपको बताना है x और y के वो पेयर्स जिसमें x प्लस वाई की वैल्यू क्या है, 8 से बड़ी है। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, x plus y greater than और इक्वल टू 8, सो क्या हो जाएगा अपने पास, y is greater than और इक्वल टू कितना हो जाएगा, 8 माइनस का x। ओके, अब आप x की वैल्यू 1 2 3 4 डालते जाइए, तो x की वैल्यू आप 1 डालेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, x प्लस वाई जो है 8 से बड़ा होना चाहिए, ठीक है ना। तो क्या क्या वैल्यू आप डाल सकते हैं, वैसे यहाँ भी देख लेंगे आप, इधर से भी कर सकते हैं। x प्लस वाई की वैल्यू 8 से बड़ी होनी चाहिए, तो देखिए 4 5 9, 5 4 9 और 5 से ज़्यादा तो कोई होना चाहिए, 8 या 8 से बड़ी, ठीक है ना। तो 3 5 हो जाएगा कितना, 8, 4 4 हो जाएगा 8, 4 5 कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, और आपके पास में 5 3 कितना हो जाएगा, ये भी 8 हो जाएगा, 5 4 कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, 5 5 कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर 3 इसका करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए, क्योंकि सारी परिस्थितियां यहाँ पे मैच हो रही हैं। So correct option is option number 3। Okay, so done. ये क्वेश्चन नंबर आपका हो चुका है कौन सा, 81, ठीक है। और आप चाहो तो पुट भी करके देख सकते हो, इसमें x की वैल्यू 1 2 3 4 5 डाल करके वैसे भी देख सकते हो, है ना। तो x की वैल्यू आप यहाँ पे 1 डाल करके, 2 डाल करके, 3 डाल करके, 4 डाल करके, 5 डाल करके आप देख सकते हो कि <clears throat> बट बेटर आपके पास ये रहेगा कि x और y को आप चेक कर लो, क्योंकि इस तरीके से कोई मतलब नहीं है, है ना। आप इस तरीके से चेक कर लो कि x और y के आप पेयर्स बना करके देख लो, तो बेस्ट आंसर कितना आ जाएगा इसका, 3 आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक और तरीका है, आप एक काम करिए कि यहाँ पे देखिए 1 2 3 4 5, ओके, और दूसरा क्या आपके पास में 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5। देखिए अगर आप ऊपर वाले में करते तो y is greater than और इक्वल टू 8 माइनस एक्स यदि आपके पास आता, तो y is greater than equal to, अगर x की वैल्यू आप 1 डाल रहे हो तो x की वैल्यू 1 डालोगे तो कितना आएगा, 8 माइनस 1 7 हो जाएगा, बट 7 सेट में नहीं है, मतलब आप आंसर 7 नहीं ले सकते हो, ठीक है ना। आपको सम कितना चाहिए, 8 से ज़्यादा, तो दो किस, एक किसके साथ पेयर कराओगे, एक किसी के साथ नहीं होगा, 2 और 5 भी किसी के साथ पेयर नहीं होगा, क्योंकि 2 का 5 के साथ सम कितना होता है, आठ, अ, 7 होता है। 3 के साथ कौन पेयर हो जाएगा, 5 पेयर हो जाएगा। तो पहला जो पॉइंट बनेगा वो क्या बनेगा, 3,5। फिर 4 के साथ पेयर क्या पेयर बन जाएगा, 4 के साथ आपका क्या कह रहा है, 4 बन जाएगा, 4 के साथ 5 बन जाएगा, फिर 5 के साथ क्या बन जाएगा, 5 के साथ 3 बन जाएगा, 5 के साथ 4 बन जाएगा, 5 के साथ 5 बन जाएगा। तो इस तरीके से भी ये साफ साफ दिख रहा है कि इसका आंसर जो होगा सी होगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका डोमेन बताना है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। X square minus x minus six is not equal to zero. तो एक्स स्क्वायर देखिए मल्टीप्लाई करने पर माइनस सिक्स, सम करने पर कितना होना चाहिए, माइनस का मल्टीप्लाई करने पर माइनस सिक्स और सम करने पर माइनस का वन, तो ये इसको आप ले लो कितना, माइनस का थ्री एक्स और प्लस का two x minus six is not equal to zero. X common ले लिया, x minus three and plus two यहाँ पे होगा, x minus three is not equal to zero, तो x minus three x plus two is not equal to zero, तो आपके पास कितना आ जाएगा, x is not equal to three and x is not equal to minus two. तो आपके पास आंसर कितना हो चुका है, थ्री और माइनस टू को रिलीव कर दो, तो कहाँ पे ऑप्शन इसका ए बैठेगा, क्योंकि ए में ऑप्शन है सही है ना। <clears throat> तो करेक्ट ऑप्शन इसका क्या है, जैसे यहाँ पे वन टिक किया है तो वन ही इसका सही आंसर है। आ चुके हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 83 पे। ओके, देखिए 83 पे आपसे पूछा जा रहा है कि A is greater than और equal to B, A N है, तो बताइए कि कौन सा रिलेशन है ये। ओके, तो ये कैसा रिलेशन है, देखिए सबसे पहले ए, ए के साथ जो है A is equal to A है, सेटिस्फाई कर रहा है, तो ये आपका कैसा हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव तो हो जाएगा बट सिमेट्रिक नहीं होगा। ओके, और नेचुरल नंबर में है तो ए ग्रेटर देन बी हो जाएगा, बी ग्रेटर देन सी हो जाएगा, तो सिमेट्रिक हो जाएगा ये, सॉरी रिफ्लेक्सिव हो जाएगा और ट्रांजिटिव हो जाएगा, बट ये सिमेट्रिक नहीं होगा। ओके, तो क्या लिखेंगे इसमें हम, reflexive and transitive but not symmetric. तो होपफुली इसका आंसर डी होना चाहिए, 83 का करेक्ट आंसर डी है, बिल्कुल सही है। ओके, ये भी वन मार्क्स लेके जाएँगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं। 84 में क्या क्वेश्चन कह रहा है कि एक एक ही और आच्छादक मैपिंग आपको बतानी है। क्वेश्चन नंबर 84 ही होगा नहीं तो, हाँ 84। तो ये देखिए इसमें क्या है, एक इसमें चार एलिमेंट हैं और इसमें आपके पास पांच एलिमेंट है, तो ऐसे आप बना सकते हो इसमें A one, A two, A three, A four. Okay, और यहाँ पर कितने हैं, पांच एलिमेंट हैं, मतलब B one, B two, B three, B four और बी फाइव। क्या कह रहा है, एक एक ही आच्छादक, मतलब कि एक का एक से कनेक्शन हो और ये सारे के सारे मैप हो जाएं। देखो एक एक ही तो एक का एक से कनेक्शन है और साथ में आच्छादक तो हो नहीं सकते, तो इसका आंसर, क्योंकि अगर आप एक एक ही बनाओगे तो कभी आच्छादक हो ही नहीं सकता है, तो आंसर इसका कितना आएगा, जीरो आएगा, तो करेक्ट आंसर इसका फोर हो जाएगा, जीरो। ओके, सो इसका करेक्ट आंसर क्या है, फोर। तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 85 भी ठीक कर दिया अपन ने। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 86 की तरफ। 86 क्वेश्चन का, चलिए क्वेश्चन नंबर 86 देखिए। हाँ, अब 86 अपन क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि N U equal to thirty, N A dash equal to fifteen, N B equal to five, N A intersection B equal to three. तो आपको बताना है कि एन ए यूनियन बी कितना होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर 85 कैसे करते हैं। आपके पास देखिए यूनिवर्सल सेट 30 दिया है और एन ए डैश आपको दिया है 15। तो आप जानते हैं कि एन ए डैश That is equals to universal minus N of A okay आपको ये कितना दिया है? एन ए डैश आपको फिफ्टी दिया गया है और एन यू आपको कितना दिया गया है? एन यू आपको दिया गया है आपके पास में थर्टी माइनस एन ए आपको निकालना है। तो एन ए आप निकाल लेंगे, यहाँ पे कितना आ जाएगा? फिफ्टीन आ जाएगा। सो ये थर्टी और माइनस का फिफ्टीन इक्वल्स टू कितना हो जाएगा? इधर एन ए आ जाएगा। तो N of A equals to कितना आ गया आपके पास में? फिफ्टीन आ चुका है। अब चलिए यूनियन की बात करते हैं। तो N A union B equal to होता है N A plus N B minus N A intersection B, ये हुआ करता है। तो एन ए आपके पास में कितना है? पंद्रह है। एन बी आपके पास में कितना है? देखिए पाँच दिया हुआ है और minus N A intersection B आपके पास में कितना? थ्री है। तो पंद्रह पाँच बीस, बीस में से तीन चला गया, कितना हो जाएगा आपके पास में? सत्रह हो जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन इसका होगा थ्री ऑप्शन, सत्रह। चेक करते हैं, देखिए बिल्कुल आपका आंसर एट्टी फाइव है क्वेश्चन। हाँ एट्टी फाइव का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। ओके, तो 85 का ऑप्शन नंबर थ्री और यहाँ पर अपन ने ऑप्शन 25 लगाया जो कि बिल्कुल ही गलत है, कभी नहीं हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे ज़ीरो मार्क्स दिए जाएंगे जिस भी बंदे की कॉपी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला क्वेश्चन भी आपका सेट थ्योरी से है। एक विद्यालय के 400 विद्यार्थियों में, इंग्लिश में पढ़ेंगे, एक in a survey of 400 student at school it was found 100 like to drink coffee, 150 like drink tea and 75 both coffee and tea. तो देखो भाई टोटल 400 स्टूडेंट है और 100 ड्रिंक कॉफ़ी। आपको कह रहा है कि कितने लोग कॉफ़ी और चाय कुछ भी नहीं पीते, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आप सबसे पहले यूनियन निकाल लो, coffee union tea. Okay, coffee union tea कर लीजिए, तो N C plus N T minus N C intersection T. बच्चों दोस्तों इसको सॉल्व कर लो, आपके पास में टोटल आपके पास में निकाल लो कितने आ रहे हैं। तो कॉफ़ी पीने वाले कितने, सौ हैं, एक सौ पचास अपने ये हैं और पचहत्तर लोग ये हैं। तो सौ और एक सौ पचास कितना हो गया, दो सौ पचास माइनस कितना हो गया, पचहत्तर। तो दो सौ पचास में से पचहत्तर आप माइनस कर दीजिए। ओके, और ये जो आएगा आपको इसमें से किसमें से, चार सौ में से माइनस करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसको माइनस कर दो, तो दो सौ पचास में से पचहत्तर गए, दस में से पाँच गए पाँच, ये बन गया चौबीस। ओके, और चौबीस में सात गए सत्रह, तो एक सौ पचहत्तर हो चुके वन सेवेंटी फाइव। नाउ आपको क्या करना है कि निकालना है कि कितने लोग कुछ भी नहीं पीते हैं। सो, मतलब आपको निकालना है C dash intersection T dash, ठीक है ना, कुछ भी ना पीने वाले। तो टोटल कितने हैं, चार सौ हैं, चार सौ में से एक सौ पचहत्तर, दस में से पाँच गए पाँच, ये बन गया नौ, नौ में सात गए दो, और ये कितना बन गया था, ये बन गया तीन में से एक गए दो। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, दो सौ पच्चीस, option number four. Okay, option number four है कौन से क्वेश्चन का, एट्टी सिक्स का। तो एट्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है, करेक्ट वन मार्क्स मिलेंगे आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही सिंपल है।
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? A ladder makes an angle 60 degree with the ground when place against the wall, the foot of the ladder is 2 metre. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इतना सिंपल टेंथ क्लास का क्वेश्चन क्या बोला जाए, है ना। देखिए ये 60 डिग्री है, ladder make an angle 60 degree with the ground place against the wall, the foot is ladder 2 metre away from the wall. ये देखो ये 2 मीटर है और आपको जो है लेंथ ऑफ द लेडर निकालनी है, आपको ये निकालनी है। ओके, तो देखिए लेंथ ऑफ द लेडर निकालनी है, आपको बेस दिया है तो cos 60 degree is equal to base upon hypotenuse, है ना। बेस कितना है 2 अपॉन हाइपोटेनस एल मान लो, तो L equal to 2 upon L, L अपने पास में कॉस 60 हो जाएगा वन बाई टू, तो आंसर कितना हो जाएगा 4 आना चाहिए। तो 87 का ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही है। यहाँ पे भी अपन ने ऑप्शन नंबर 4 ही टिक किया है बच्चों ने, बिल्कुल सही है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है the solution of the trigonometric equation, इतना आपको सोल्यूशन बताना है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए आप क्या करो, कॉस स्क्वायर एक्स का डिवाइड कर दो तो शायद आंसर आ जाएगा, बिकॉज एन पाई में सारे आंसर, तो कॉस स्क्वायर एक्स का डिवाइड कर दो तो हो गया five plus seven tan square x minus six sec square x equal to zero. आपने कॉस स्क्वायर एक्स का डिवाइड कर दिया है ना, तो देखिए क्या हो जाएगा आपके पास में five plus seven tan square x minus six, देखिए cos sec square x equal to होता है one plus tan square x होता है, sec square x equal to one plus tan square x equal to zero. Solve करिए five plus seven tan square x minus का सिक्स और माइनस का six tan square x equal to zero, तो five minus six seven minus six कितना हो गया माइनस टेन स्क्वायर एक्स और माइनस का वन इक्वल टू कितना हो गया अपने पास में ज़ीरो बन गया, बिकॉज ये सेवन माइनस सिक्स, यहाँ थोड़ी गलती हो रही है यहाँ पे, seven minus six equal to हो गया tan square x only minus one, तो tan square x equal to कितना हो जाएगा वन, तो टेन एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा n pi plus minus pi by four, because tan square x equal to one हो जाता है, तो इसका solution tan x tan square x equal to tan pi by four. Okay, और आगे आप लोग को मेथड पता होगा n pi plus minus pi by four, तो ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। ओके, इसका आंसर नंबर क्या होना चाहिए डी। क्वेश्चन नंबर 88 का डी, सो करेक्ट आंसर 88 का डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मिनिमम वैल्यू पूछी गई इसकी, तो बहुत ही सिंपल तरीके से इसकी मिनिमम वैल्यू निकाल सकते हो आप। सबसे पहले क्या है, सेवन के साथ minus under root a square plus b square का सीधे ट्रिक लगा दो। अंडर रूट ए स्क्वायर तो टू का फोर इंटू फाइव कितना हो गया ट्वेंटी, और कितना हो गया ये अपने पास sixteen, under root a square plus b square, तो ये हो गया कितना सेवन माइनस ये हो जाएगा कितना छत्तीस का छः। ओके, तो आंसर कितना आएगा इसका वन आना चाहिए, तो 89 का करेक्ट आंसर सी होना चाहिए। चलिए चेक करते हैं, 89 का करेक्ट आंसर थ्री नंबर बिल्कुल सही है, वन मार्क्स आपको इसमें भी मिल गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, If a complex number z satisfy the condition i plus z i minus z, तो mod of i plus z equal to mod of i minus का जेड। इसको सॉल्व कर दो, देखिए तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। ये बन जाएगा x plus आई ब्रैकेट में y plus one का mod equal to i minus z है तो ये कितना हो जाएगा माइनस का x, ओके माइनस का x, और ये होता है x plus आई वाई और i plus में है तो प्लस आई कॉमन ले लो तो कितना जाएगा वन माइनस का y। <coughs> चलिए अब इसको हम स्क्वायर कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, इसका इसका अंडर रूट ले लो सबसे पहले, तो ये हो जाएगा x square plus y plus one का square equal to under root, ये एक्स का स्क्वायर ही हो जाएगा और ये वन माइनस वाई का होल स्क्वायर, स्क्वायर कर दीजिए दोनों तरफ तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x square plus y square plus two y plus one equal to x square plus one minus का two y plus y square. Y square x square से x square y square cancel हो गया, ये four y equal to zero हो गया, तो वाई इक्वल टू जीरो आ गया अपने पास में, तो आंसर क्या होगा, lying on the x axis, because y equal to zero किसका होता है, एक्स एक्सेस। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्टी का ऑप्शन नंबर फर्स्ट होना चाहिए, बिल्कुल सही है, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी का ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आपसे पूछा गया है थ्री प्लस टू आई का, तो थ्री प्लस टू आयोटा का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, देखिए जेड इनवर्स इक्वल टू होता है z bar upon mod z का स्क्वायर, तो three minus two i upon under root इसका स्क्वायर हो जाएगा, मॉड जेड कितना होता है थ्री का स्क्वायर नाइन और इसका हो जाएगा चार, ओके थर्टीन हो जाएगा, so three upon thirteen plus sorry minus two upon thirteen iota, तो three upon thirteen minus two upon thirteen iota, option number three दिख रहा है, तो नाइन्टी वन का ऑप्शन नंबर थ्री देखते हैं, ऑप्शन नंबर थ्री एग्जैक्टली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है थीटा का, the value, the real value of theta for which this expression is a real number, मतलब आपको इसको सबसे पहले रेशनलाइज करना पड़ेगा, तो three plus two i sine theta upon one minus two i sine theta multiply by one plus two i sine theta upon one minus two i sine theta. देखिए आपको क्या चाहिए, आपको रियल नंबर चाहिए, मतलब इसका इमेजिनरी पार्ट आपको जीरो कराना है, ठीक है ना। रियल नंबर चाहिए मतलब आपको इसका इमेजिनरी पार्ट जीरो कराना है, तो इमेजिनरी पार्ट आप बनाइए, देखिए कैसे बनेगा। सबसे पहले imaginary part three into real वाले को छोड़ दो, आप सीधे इमेजिनरी वाले को पकड़ो, ओके। तो इमेजिनरी वाला पार्ट कैसे बनेगा, थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स आई को बाहर ले लो, सिक्स साइन थीटा, और फिर टू आई का इसके साथ हो जाएगा तो टू Sine theta okay divide by जो भी होगा, उससे कोई मतलब नहीं है। इक्वल टू कितना कर दो ज़ीरो, क्योंकि रियल नंबर के लिए इक्वल टू ज़ीरो है। तो अपने पास में क्या आ जाएगा देखो, इक्वल टू ज़ीरो होना पड़ेगा क्योंकि प्योरली रियल बनाना है, मतलब कि six sine theta plus two sine theta बोले तो eight sine theta equal to zero, okay, यानी कि sine theta is equal to zero हो गया। सो थीटा इक्वल टू कितना हो गया, एन पाई। तो करेक्ट आंसर इसका जो आ रहा है अपने पास में एन पाई आ रहा, फोर्थ आंसर 92 का फोर्थ, बिल्कुल सही है, 92 का fourth is the right answer, correct. चलिए 93 चलते हैं, फोर्थ लगाए यहाँ पे, बिल्कुल सही लगाया जिस भी बच्चे ने। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला देखिए, sine of sine inverse one by four plus cos x equal to one. तो आपको देखिए, आपको पता है sine inverse x plus cos inverse x equal to one होता है, तो यहाँ पे एक्चुअली ये क्या होना चाहिए, ये पाई बाई टू होना चाहिए, और इसके पाई बाई टू होने के लिए भी कितना होना चाहिए, वन बाई फोर ही होना चाहिए। तो ये तो आंखों देखा वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर वन बाई फोर ही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, <clears throat> ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर देखते हैं। नाइन्टी फोर देखिए, tan inverse x plus tan inverse y equal to two pi by five. तो आपको बताना है cot inverse x plus cot inverse y कितना होगा। थोड़ा सा मैनिपुलेशन कीजिए, देखिए टेन इनवर्स एक्स कितना होगा, pi by two minus cot inverse x हो जाएगा, और ये हो जाएगा pi by two minus cot inverse y equal to two pi by five. अब एक काम करिए, कॉट के टर्म को आप राइट साइड ले आइए, तो pi by two plus pi by two कितना हो जाएगा, pi minus two pi by five, that is equal to cot inverse x और प्लस का कॉट इनवर्स वाई हो जाएगा। तो pi minus two pi by five, five pi minus two pi by five, that is equal to three pi by five equal to cot inverse x plus cot inverse y. तो करेक्ट आंसर इसका थ्री पाई बाई फाइव होना चाहिए। चलिए थ्री पाई बाई फाइव मतलब कि ऑप्शन नंबर थ्री, ओके, और करेक्ट आंसर इसका आ रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The system of linear equation is inconsistent. देखिए इनकंसिस्टेंट मतलब सोल्यूशन नहीं दे रहा है, और अगर सोल्यूशन नहीं देगा मतलब ये कैसा होगा आपका, इन इन्वर्टेबल मैट्रिक्स होगा, मतलब इसका डिटर्मिनेंट कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो सोल्यूशन नहीं देने के केस में वन वन के वन माइनस टू, इसको थोड़ा सा, क्योंकि ये सोल्यूशन नहीं दे रहा है ना, ओके, तो वन के बाद माइनस टू है और फिर टू है और फिर क्या है थ्री वन है और ये माइनस वन है, इक्वल टू कितना माँगता है, जीरो माँगता है ये, ठीक है, ओके। आ, अब आप देखिए कि इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। एक तो चांस है कि जीरो बनाओ, मगर उतना टाइम लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं डायरेक्टली। तो वन देखिए टू इंटू वन कितना हो जाएगा टू, और ये हो जाएगा माइनस का टू, खत्म हो गया इसका खेल।
ओके माइनस टू ये प्लस टू हो गया, ये भी टू हो गया, फिर माइनस का one one into minus one one minus one हो गया और थ्री इंटू टू माइनस का कितना हो गया सिक्स और फाइनली के ये सिक्स है भाई, और फिर के मल्टीप्लाई वन वन जा वन और प्लस का हो जाएगा क्योंकि माइनस थ्री टू जा सिक्स हो गया, इक्वल टू कितना हो जाए जीरो। ये तो खेल खत्म हो गया। देखिए वन माइनस सिक्स कितना हो गया, माइनस सेवन ये हो गया, plus seven plus k into seven equal to zero, तो सेवन के इक्वल टू माइनस सेवन, तो के इक्वल टू कितना आया माइनस वन, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है नाइन्टी फाइव का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यस बिल्कुल सही है, 95 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आया हुआ है। Okay answer is minus one. चलिए 96 देखते हैं क्वेश्चन। अगला कह रहा है the value of the determinant this, तो अब देखिए यदि आप यहाँ से पाँच कॉमन ले लेते हैं, पाँच इस रो से पाँच कॉमन ले लेंगे तो ये दोनों सेम हो जाएंगी, तो आंसर कितना हो जाएगा इसका जीरो हो जाएगा, कुछ भी करना ही नहीं है, इसका आंसर जीरो। तो 96 का ऑप्शन देखते हैं बी, तो 96 का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। चलिए 96 के बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। ए मैट्रिक्स इतना है, A square equal to I है, तो आपको बताना है कि कौन सा रिलेशन सही है। तो चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं। तो alpha beta gamma minus alpha that is equals to, इसका स्क्वायर है वन जीरो जीरो वन, ठीक है, इसको सॉल्व कर दीजिए, कैसे दो बार मल्टीप्लाई होगा, alpha beta gamma minus alpha and alpha beta gamma minus alpha equals to one zero zero one. Okay चलिए सॉल्व करते देखिए alpha into alpha, alpha into alpha कितना हो जाएगा अल्फा स्क्वायर, फिर बीटा इंटू गामा प्लस कितना हो जाएगा बीटा गामा, ठीक है ना, अल्फा स्क्वायर बीटा गामा ये हो जाएगा। इसके बाद ये एलिमेंट आएगा, ये एलिमेंट आएगा, ये एलिमेंट, इसको किससे कंपेयर करना है हम लोग को, वन से कंपेयर करना है। ओके सो क्या बन जाएगा alpha square plus beta gamma equal to one होगा करस्पॉन्डिंग एलिमेंट। ये तो हो चुका first row first column. So मैं यदि इधर ले जाता हूँ इसको तो वन माइनस अल्फा स्क्वायर और माइनस का बीटा गामा इक्वल टू कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री होना चाहिए। चलिए चेक करते हैं ऑप्शन नंबर थ्री है कि नहीं है। क्वेश्चन नंबर कौन सा है आपका, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन है और नाइन्टी सेवन का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है। Okay option number three is the correct answer, यही है आपका सही आंसर एकदम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following quadratic equation had two distinct root, तो आपको बताना है कि किसके दो डिस्टिंक्ट रूट निकलेंगे। ओके तो दो डिस्टिंक्ट रूट निकलने के लिए आपके पास क्या होता है, b square minus four a c greater than और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो जल्दी से पता लगाने के लिए आपको क्या करना चाहिए, एक सिंपल से क्वेश्चन देखो, ये मुझे जो दिख रहा है मुझे लग रहा है कि इसका हो जाएगा, तो इसका b square minus four a c मैं देखता हूँ। तो बी स्क्वायर जो है, मतलब पहली नज़र में ही आप कोशिश करो कि आपको सिंपल सा इक्वेशन मिल जाए। तो बी स्क्वायर क्योंकि होगा तो आंसर कोई एक at least two distinct real roots है ना, तो b square minus four a c तो वन का स्क्वायर और माइनस का four into one into five तो ये तो पॉजिटिव ही आ रहा है, ग्रेटर देन ज़ीरो, तो करेक्ट आंसर इसका टू ही होगा। तो 98 का जो आंसर है टू ही करेक्ट है। ओके, बाकी आप करके देख सकते हो, वैसे मेरे पहले नज़र में टकरा गया तो कोई नहीं, सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 99 करते हैं। कह रहा है the equation of the straight line passing through the point three comma two and perpendicular to line y equal to x. अब थ्री कॉमा टू से जाना चाहिए तो देखो तीन कॉमा दो से जाएगा तो सेटिस्फाई करेगा, तो तीन प्लस दो वन को नहीं कर रहा है, थ्री माइनस टू इसको कर रहा है, थ्री माइनस टू इसको नहीं कर रहा है, थ्री प्लस टू फाइव इसको कर रहा है, ये बात जरूर है। अब आपके पास जो है y equal to m x है, तो m equal to कितना दे रहा है, वन दे रहा है, है ना। तो आपके पास लाइन का स्लोप कितना होना चाहिए, m equal to perpendicular line का slope m dash equal to minus one, तो y minus y one equal to minus one bracket में x minus थ्री। चलिए इसको सॉल्व कर लीजिए, तो y minus two equal to minus का x और प्लस का थ्री, ठीक है। तो क्या बन जाएगा ये, x plus y equal to five हो जाएगा। ओके, तो आंसर नंबर फोर होना चाहिए जहाँ तक इसका क्वेश्चन नंबर नाइन्टी नाइन का। ओके, तो नाइन्टी नाइन का आंसर नंबर फोर बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड की बात करते हैं। <clears throat> चलिए अगला बताना आपको क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का आंसर। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपको, equation of the circle with centre on y axis and passing through the origin and and the point two comma three. कह रहा है कि ऐसा सर्कल आपको बताओ सेंटर ऑन वाई एक्सिस, जिसका सेंटर क्या है वाई एक्सिस पे हो। तो ये देखिए इस तरीके से इसको करेंगे, ये आप सर्कल बना लीजिए। अब कह रहा है कि इसका जो सेंटर है वो वाई एक्सिस पे है, मतलब ये सेंटर जो है आपका वाई एक्सिस पे है, and passing and passing through the origin. अब जाहिर सी बात है अगर ये ओरिजिन से पास हो रहा है तो एक्स एक्सिस भी इसको कहीं ना कहीं जो है टच कर रहा होगा। ओके, तो आपने मान लिया देखिए इसका सेंटर कितना है, एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, वाई कोऑर्डिनेट आपने इसका के मान लिया है, तो ये जो रेडियस बन जाएगी वो कितनी बन जाएगी, के बन जाएगी। ओके, और अब अपन इसका इक्वेशन मान लेते हैं, तो इक्वेशन कितना हो जाएगा, एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का स्क्वायर इक्वल टू आर मतलब के का स्क्वायर। तो यहाँ से एक्स की जगह टू और वाई की जगह थ्री रख देंगे, तो एक्स यहाँ पे एक्स की जगह टू का स्क्वायर यानी कि फोर, क्योंकि ये एक्स की जगह टू और थ्री से सेटिस्फाई करेगा, प्लस थ्री माइनस के का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया, के स्क्वायर। सॉल्व कर दो, four plus nine minus six k plus k square equal to हो गया, के स्क्वायर से के स्क्वायर कैंसिल, ओके नौ और चार तेरह minus six k equal to zero, तो के इक्वल टू कितना हो गया, तेरह बटे छः हो गया। अब आइए चलिए आंसर पुट करते हैं, इसी इक्वेशन में वैल्यू पुट कर दो, तो x square plus Y minus thirteen by six का स्क्वायर इक्वल टू के कितना अपने पास में, देखिए आप चाहें तो नहीं नहीं ठीक है यहीं पर है, इक्वल टू के स्क्वायर की वैल्यू, के की वैल्यू कितनी है थर्टीन बाई सिक्स का होल स्क्वायर। चलो इसको सॉल्व कर दूं तो x square plus y square minus two into y into thirteen by six और प्लस थर्टीन बाई सिक्स का whole square equal to thirteen by six का होल स्क्वायर। ये चीज़ इससे कैंसिल हो जाएगी, टू से कितने बार गया तीन, दो, दो तीन छः, तो आंसर कितना आ गया देखिए तीन का एलसीएम ले लीजिए आप, तो three x square plus three y square और माइनस का थर्टीन वाई इक्वल टू कितना जीरो। तो ऑप्शन नंबर क्या दिख रहा है अपन को, ए दिख रहा है। चलिए चेक करते हैं वन हंड्रेड वन का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। ओके, सो वन हंड्रेड वन का करेक्ट ऑप्शन क्या है, ए है, डन, बिल्कुल सही। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि x प्लस टू की वैल्यू x माइनस टू की वैल्यू सिक्स से ग्रेटर देन सिक्स। ओके, तो इसके लिए क्या इनइक्वालिटी लगती है, if x is greater than a then x minus two जो होगा लेस देन माइनस सिक्स होगा और x माइनस टू जो होगा वो क्या होगा सिक्स से बड़ा होगा, ये लगेगा। तो x की value minus six plus two मतलब x की वैल्यू कितनी माइनस चार, चार से छोटी हो जाएगी और x की value minus six plus two यानी कि एट से बड़ी हो जाएगी। तो इंटरवल कितना आएगा minus infinity to minus four, open में ग्रेट इक्वल नहीं लगा है, minus infinity to minus four union eight से लेके इन्फिनिटी आएगा इंटरवल। सो सिंपल क्वेश्चन, तो इसका आंसर टू होगा। सो वन हंड्रेड टू का ऑप्शन नंबर टू ही है, बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड थ्री। ओके, देखिए कह रहा है सोल्यूशन इज केप्ट, कन्वर्जन करना है, a solution is kept between fifty degree centigrade to fifty five degree, तो मतलब सेंटीग्रेड में आपको लिमिट दी गई है, तो आपको बताना है कि फ़ारेनहाइट में रेंज इसकी कितनी होगी। तो सबसे पहले सेंटीग्रेड को अकेला कर लो, तो F minus thirty two, F minus thirty two ये हो गया, और मल्टीप्लाई बाई कितना कर दो फाइव और अपॉन में कितना हो गया नाइन। ओके, ये क्या बन गया आपका डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। अब क्या रहा है जो डिग्री सेल्सियस की वैल्यू है वो आपकी पचास से लेके पचपन के बीच में है, पचास से लेके पचपन के बीच में। तो सी की वैल्यू रख दो भाई F minus thirty two upon nine, इसकी वैल्यू जो है पचास से लेके किसके बीच में, पचपन के बीच में है। तो नाइन का मल्टीप्लाई कर दो पूरे में, तो नौ गुणे पचास कितना हो जाएगा चार सौ पचास, ठीक। और ये कितना हो जाएगा अपने पास में चार सौ पचास, और एक मिनट कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही है, F minus thirty two equal to nine by five C, सही है। सो हमारे पास पचास से लेके पचपन के बीच में वैल्यू रखनी है, ठीक है। और आपको पूछ रहा है कि फ़ारेनहाइट टेम्परेचर कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, तो कितना हो जाएगा F equals to F minus thirty two into five upon nine equal to C. तो सी की वैल्यू जो है वो फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव के बीच में है, मतलब F minus thirty two into nine equal to इतना हो गया। बिल्कुल सही चल रहे हैं, is greater less than F minus thirty two. Okay, और यहाँ पे कितना हो जाएगा नौ का मल्टीप्लाई कर देंगे तो नौ अपना पैंतालीस की पाँच हासिल आ गई चार, नौ अपना छियालीस, चार सौ पंचानवे। ठीक, यहाँ पे कोई ना कोई मिस्टेक हो रही है, एक मिनट थोड़ा देखने दीजिए क्या हो रहा है इसमें। A solution is to be kept between 50 degree centigrade and 55 degree centigrade, और आपको सी सेल्सियस की वैल्यू दी गई है। ओ हो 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 हो, ठीक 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 ठीक, और आपको फ़ारेनहाइट में निकालना है। मैंने तो कुछ और ही कर दिया इसलिए गड़बड़ हो गई इसके आंसर। चलिए देखिए क्या है, आपको सी की वैल्यू दी गई है, सी की वैल्यू जो दी गई है वो 50 से लेके 55 के बीच में दी गई है, ठीक है ना। ओके, तो सबसे पहले आपको नाइन बाई फाइव करना पड़ेगा, तो नाइन बाई फाइव का पूरे मल्टीप्लाई कर दो, तो nine by five into fifty ये हो जाएगा नाइन बाई फाइव सी, और ये कितना हो जाएगा five fifty five into nine by five. Cancel कर दो इसको, पाँच से लेके कितने बार हो गया दस बार, तो नाइन्टी की से यहाँ नाइन बाई फाइव सी, और ये कितना हो जाएगा ग्यारह गुणे नौ निन्यानवे हो जाएगा। अब आपको कितना प्लस थर्टी टू ऐड करना है, तो इधर भी प्लस थर्टी टू कर दो, इधर भी प्लस थर्टी टू कर दो, इधर भी प्लस थर्टी टू कर दो, आपका आंसर बन जाएगा नाइन्टी प्लस थर्टी टू कितना हो गया नौ तीन बारह एक सौ बाईस, और ये कितना हो गया नौ दो ग्यारह की एक, नौ तीन बारह एक तेरह, one thirty one. So correct answer इसका होगा ए आंसर, वन ट्वेंटी टू से लेके वन थर्टी वन डिग्री फ़ारेनहाइट। तो चेक करते हैं इसका आंसर नंबर जो है क्या होगा, ए होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये, क्वेश्चन नंबर है आपका 103 का आंसर नंबर ए, बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर है, आंसर नंबर ए ही है, फर्स्ट ही आंसर बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, three balls are drawn from a bag containing three red, five white and two yellow balls. The number of ways in which these can be done if at least two are red. कह रहा कि अगर कम से कम दो जो हैं रेड हैं तो आपको बताना है कि, है ना, कम से कम अगर दो रेड हैं तो आपको बताना है कितनी बॉल निकाली गई है, थ्री बॉल्स, ठीक है ना। तो आपको बताना है कि तीन बॉल को कितने तरीके से आप निकाल सकते हो। तो तीन बॉल को निकालने के तरीके क्या बोल सकता है, देखिए probability at least two red, या तो दोनों रेड निकल जाएं, या probability at least two red, मतलब एक तो बनेगा केस दो लाल के लिए। तो एक काम करो, इसको ऐसे लिख लो आप लोग, दो केसेस बना लो इसमें, क्योंकि तीन ही तो आपको बॉल निकालनी है। तो एक तो आपके पास बनेगा P X equal to two red, और एक आप बना लो plus P X equal to three red, ठीक है। दो केस बना लिया आपने, एक रेड का है, थ्री रेड है, फाइव वाइट है, टू येलो है, तो दो रेड निकालनी है। तो देखिए सबसे पहले आपने थ्री बॉल ड्रॉ करनी है, ओके, तो three white, five white and two yellow balls. Number of ways in which this can be done if at least two are red, कह रहा कम से कम दो रेड हैं। तो चलो अपन निकालते हैं। देखिए पहली बॉल अपन ने कितनी निकाली, रेड निकाली, तो रेड आपके पास में कितनी है, थ्री है, तो थ्री आउट ऑफ तीन और पाँच आठ, आठ और दो कितना हो गया दस। तो पहली आपने थ्री आउट ऑफ टेन निकाली, फिर उसके बाद आपने निकाली टू आउट ऑफ टेन, ठीक है ना। देन इसके बाद देखिए अगली गेंद जो है आपको कौन कोई सी भी निकाल सकते हो। तो अगली गेंद जो आपके पास बची है वो कौन सी बची है आपके पास में, अगली गेंद आपके पास में बची हुई है द नंबर ऑफ वेज. अच्छा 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 अच्छा, the number of ways in which this can be done, ये नंबर ऑफ वेज पूछ रहे हैं हमसे, ये हमसे प्रोबेबिलिटी नहीं पूछ रहे हैं। मैंने प्रोबेबिलिटी निकालनी शुरू कर दी यहाँ पे, सॉरी बच्चों, तो मैं इसको नंबर ऑफ वेज निकालना है मेरे को, देखिए ठीक है, नंबर ऑफ वेज हमको निकालना है कि कितने तरीके से आप बॉल को निकाल सकते हो। Three balls are drawn from a bag containing three red है, तो आपको सबसे पहले दो वेज निकालना है। नंबर वन है, पहला है कि कम से कम आपको वेज निकालने की कम से कम दो लाल हों, ओके। <clears throat> तो सिलेक्शंस हैं कम से कम दो लाल। तो देखिए ये क्वेश्चन जो है कॉम्बिनेशन का बन रहा है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए दो केसेस बनेंगे, है ना, at least two balls are red के लिए। तो पहले अपन निकालते हैं कि दो रेड बॉल आपने निकाली है, तो तीन में से आपको दो रेड खींचनी पड़ेंगी, है ना। तो देखिए थ्री सी टू और मल्टीप्लाई, बाकी आपके पास कितनी बॉल बच गई है, पाँच सफ़ेद है, ये है, मतलब सेवन सी वन, एक ये बन गया। प्लस देखिए थ्री सी थ्री, ओके, यही केस बनेंगे थ्री सी थ्री, तो थ्री सी टू कितना हो जाएगा, factorial three, three C two, तीन में से दो गेंद निकालने के तरीके कितने होते हैं, तीन ही तरीके होते हैं, और इंटू कितना सेवन हो जाएगा, प्लस कितना हो जाएगा वन, तो आंसर कितना हो गया twenty one plus one answer हो गया ट्वेंटी टू। तो करेक्ट आंसर इसका होगा फोर का ट्वेंटी टू, तो एक सौ चार का जो आंसर आएगा ट्वेंटी टू आएगा, ओके। एक सौ चार का जो करेक्ट आंसर आपको मिलेगा वो कितना होगा, ट्वेंटी टू मिलेगा, done, twenty two is the correct answer. देखिए ऑप्शन फोर सही है एकदम, ट्वेंटी टू का इसका एक सौ चार का करेक्ट ऑप्शन मैं चेक करता हूँ फोर। चलिए एक सौ पाँच करते हैं। The number of ways in which eleven players can be selected from twenty players including one of them excluding three of them. देखिए मतलब कि आपको करना क्या है यहाँ पे कि number of ways in eleven player आपको सिलेक्ट करने बीस में से, जिसमें से कि including one of them, one हमेशा रहेगा और एक्सक्लूडिंग थ्री ऑफ देम, तीन हमेशा आपको निकाल देने। तो देखिए टोटल आपके पास कितने लोग बच गए, बीस में से एक को हमेशा आपको खिलाना है, तो चॉइस कितने की बची आपके पास में, चॉइस अब तीन आपको उसको एक्सक्लूड ही कर देने हैं, ठीक है ना। तो आपके पास टोटल कितने बचे, सोलह बचे। अब सोलह में से देखिए आपको जो है ना सेलेक्ट कितने करने हैं ये बताने हैं आपको, सिलेक्ट कितने करने हैं। देखो सोलह में से आपको एक तो सिलेक्ट करना ही नहीं है क्योंकि वो तो ऑलरेडी खेल रहा है, तो आपको बचे कितने, दस। तो आंसर इसका कितना बचेगा, आपका आंसर बनेगा सिक्सटीन सी टेन, ओके। तो करेक्ट आंसर इसका थ्री होना चाहिए। चलिए देखते हैं, तो एक सौ पाँच का वन हंड्रेड फाइव का ऑप्शन नंबर थ्री, वन हंड्रेड फाइव का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है, करेक्ट आंसर है वन हंड्रेड फाइव का ऑप्शन नंबर थ्री, सिक्सटीन सी इलेवन नहीं है, सिक्सटीन सी टेन है, ओके। तो जैसे यहाँ बच्चे ने सिक्सटीन सी एलेवन दे दिया है तो बिल्कुल गलत है, सिक्सटीन सी टेन ही लेना पड़ेगा, सिक्सटीन सी एलेवन आंसर नहीं आएगा, सिक्सटीन सी टेन होगा करेक्ट आंसर इसका, ओके। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, सिक्सटीन सी टेन। एक बार फिर बता देता हूँ, देखिए the number of ways in eleven players of can be selected from twenty players, always including one of them and excluding three of them. तो आपके पास टोटल टेन प्लेयर हैं, टेन प्लेयर में आपने तीन को पहले ही भगा दिया, उनको तो लेना ही नहीं है, तो बचे कितने, सत्रह।
सत्रह में से एक आप हमेशा खिला रहे हो तो उसको कॉम्बिनेशन में लोगे नहीं तो बच्चे आपके पास में कितने सोलह। अब सोलह में से एक को तो हमेशा आप खिला रहे हो तो सिलेक्शन कितने का करोगे? टेन का करोगे ना? तो आंसर कितना हो गया? Sixteen C ten. Correct answer हो गया इसका sixteen C ten, option number three. Okay तो एक सौ पाँच का करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, number of different four digit that can be form using the digit three four six and eight using each digit only once. कह रहा फोर डिजिट के कितने नंबर बन सकते हैं? तो देखिए चार डिजिट हैं, चार प्लेस हैं, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, चौबीस नंबर बनेंगे बिकॉज फोर पी फोर का कंसेप्ट लगा दीजिए, factorial four that is equal to twenty four. बहुत ही आसान पेपर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए ये भी क्लियर हो गया। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपसे, सॉरी क्वेश्चन सेवनटीन नहीं, क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सिक्स हो चुका है, वन हंड्रेड सिक्स का ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। अब इसके बाद वन हंड्रेड सेवन आ चुका है, आपको बोल रहा है then the rank of matrix A minus A, sorry A minus I की आपसे रैंक पूछी जा रही है। ओके तो देखिए आपके पास में ए तो ये दिया हुआ है, अगर आप ए में से आई को माइनस कर दोगे तो आई कितना होता है आपके पास में, देखिए ए माइनस आई, तो डायगोनल एलिमेंट में सारे वन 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 बैठे हुए हैं, तो जैसे ही आप आई को माइनस करोगे तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। ओके तो ये आपके पास में कितना आ जाएगा, जीरो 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 और ये वन हो जाएगा आपके पास में। और ये बाकी एलिमेंट आपके जैसे हैं वैसे के वैसे रख दो, ये वन जीरो जीरो है। ओके देन ये कितना है, ये जीरो है, ये वन तो हो गया, ये वन है, ये जीरो है, ये है जीरो, ये है जीरो, ये भी जीरो हो गया, और ये भी कितना रहेगा, जीरो रहेगा। लास्ट के एलिमेंट कितने रहेंगे, जीरो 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 वन। तो फाइनली आपके पास ये वन के मैट्रिक्स तैयार हो चुका है। आपसे बोला जा रहा है कि इसकी आपको रैंक बतानी है, ठीक है ना। तो आप ध्यान से देखो, आपके पास ये जो आपके पास में एक डिटर्मिनेंट बनेगा आपके पास में थ्री क्रॉस थ्री का, ये वाला जो डिटर्मिनेंट बनेगा, इसकी वैल्यू जो है, इसकी वैल्यू कितनी आएगी, आप सॉल्व करोगे तो वन आएगी। इसकी वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। तो 107 का जो आंसर होगा, इसकी रैंक कितनी आनी चाहिए, थ्री आनी चाहिए, ठीक है ना। तो इसकी रैंक कितनी आएगी, थ्री आएगी। तो 107 का ऑप्शन नंबर देखिए क्या लगाया यहाँ पर बच्चे ने, टू ऑप्शन लगाया है, बिल्कुल गलत हो गया यहाँ पर आंसर। इसकी रैंक कितनी आएगी, थ्री आएगी, तो करेक्ट आंसर इसका थ्री है। क्यों नहीं है थ्री भाई, देखिए क्योंकि यहाँ पर देखिए आप जो है ना, ये देखो ये जो डायगोनल मैट्रिक्स बन रहा है और इसकी वैल्यू जब आप निकालोगे तो नॉन जीरो आएगी, मतलब इसकी रैंक जो आ जाएगी थ्री आ जाएगी। बाकी आप कोई भी मैट्रिक्स ले लो, उसकी वैल्यू आप फोर क्रॉस फोर का निकालोगे तो उसका डिटर्मिनेंट जीरो आ रहा है, तो करेक्ट आंसर इसका कितना है, थ्री है। क्वेश्चन नंबर कौन सा था ये, 107, 107 का आंसर कितना आया है, थ्री, बिल्कुल सही है। चलिए अगला वैल्यू कह रहा है then the eigen values of matrix A. Eigen values आपको निकालना है कि इसकी मैट्रिक्स की आइगन वैल्यू, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन बनाना पड़ता है। और कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या होता है, ए माइनस लेमडा आई का डिटर्मिनेंट इक्वल टू कितना, जीरो।
ठीक है ना? ए माइनस लेमडा आई का डिटर्मिनेंट इक्वल टू ज़ीरो तो यहाँ पर हमको इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाना पड़ेगा और इसके बाद हमें इसकी आइगन वैल्यूज़ निकालनी है जो इक्वेशन को सेटिस्फाई करे। चलिए तो इसका इक्वेशन हम बनाते हैं, डिटर्मिनेंट का इक्वेशन जो बनेगा इसका ए माइनस लेमडा आई का, देखिए किस तरीके से बनेगा। देखिए पहला अपने पास आ जाएगा टू माइनस लेमडा, ये रहेगा माइनस फाइव, ये रहेगा फाइव, फिर इसके बाद ये ज़ीरो है, ये देखिए थ्री माइनस लेमडा हो जाएगा, ये कितना जाएगा अपने पास में माइनस वन ही रहेगा, ये रहेगा जीरो, ये हो जाएगा कितना माइनस का वन, ये हो जाएगा कितना थ्री माइनस लेमडा। अब मैं क्या करता हूँ इसके रिस्पेक्ट में ओपन कर देता हूँ, तो two minus lambda okay equal to zero भी होता है साथ में, हाँ ओपन करता हूँ, देखिए ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री माइनस लेमडा का स्क्वायर और माइनस का वन इक्वल टू जीरो। चलिए एक तो देखिए वैल्यू जो आपके पास आ रही है इसको सॉल्व कर दोगे तो लेमडा इक्वल टू टू आ जाएगी, तो लेमडा इक्वल टू टू है मतलब ऑप्शन या तो ये होगा या तो ये होगा या तो ये होगा। अब चलिए दूसरा इक्वेशन में सॉल्व करता हूँ, तो आपके पास थ्री माइनस लेमडा का होल स्क्वायर है, तो नाइन माइनस का कितना हो गया सिक्स लेमडा, थ्री टू जा सिक्स लेमडा और प्लस का लेमडा स्क्वायर और माइनस का वन इक्वल टू जीरो। ठीक, देखिए इसको सॉल्व करता हूँ मैं तो ये कितना आ जाएगा ब्रैकेट में lambda square minus six lambda और प्लस का एट इक्वल टू कितना हो गया जीरो। अब देखिए इसको मैं क्या इसके रूट्स फाइंड कर सकता हूँ, यदि मैं देखूँ रियल रूट्स के बारे में तो b square minus four a c करके देखता हूँ, तो बी स्क्वायर मतलब कि सिक्स का square thirty six minus four into one into eight, तो thirty six minus two thirty two बिल्कुल सही, तो उसके रूट्स आ जाएंगे। तो lambda square minus four lambda minus two lambda plus eight equal to zero, lambda common lambda minus four और minus two common lambda minus four equal to zero. So lambda equal to four, lambda equal to two, तो एक तो टू ऑलरेडी आ चुका है, तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा two comma four, option number C इसका आंसर बन रहा है। चलिए तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर कौन सा था, ये एक सौ वन हंड्रेड एट था, वन हंड्रेड एट का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। ओके, वन हंड्रेड एट का ऑप्शन नंबर सी। तो जैसे कि यहाँ पर अपन ने वन दे दिया है तो गलत हो गया बिल्कुल आंसर इसका, ऑप्शन नंबर वन जो है इनकरेक्ट होगा, करेक्ट ऑप्शन इसका कितना है option number C is the correct option, one hundred eight का यस, तो वन हंड्रेड एट का ऑप्शन नंबर थ्री है करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है the characteristic polynomial of matrix, the characteristic polynomial of matrix A. आपको इसका आपको कैरेक्टरिस्टिक्स पॉलिनोमियल बनाना है तो आप जानते हैं कि determinant A minus lambda I equal to zero होता है, तो इसको सॉल्व करूंगा तो कितना आएगा देखिए, यहाँ पे ए माइनस लेमडा आई, तो ये कितना हो जाएगा वन माइनस लेमडा हो जाएगा, ठीक है ना, और माइनस का वन प्लस का वन ये हो जाएगा अपने पास में कितना जीरो, तो माइनस का वन ही रहेगा, ये वन माइनस लेमडा हो जाएगा, ये भी माइनस का वन रहेगा, ये वन रहेगा, ये माइनस का वन रहेगा, ये वन माइनस लेमडा रहेगा। ओके, इक्वल टू कितना है जीरो है।
चलिए, अब आपको इसको सॉल्व करके पूरा का पूरा आंसर लेकर के आना और पूरा ओपन कर देना है। तो आप क्या दो ज़ीरो बनाने का कोशिश कर सकते हैं, ये सोचिए। तो यदि मैं दो ज़ीरो बना भी लेता हूँ तो मेरे को कुछ फ़ायदा मिलने वाला नहीं है, ऐसा कुछ खास मेरे को फ़ायदा मिलने वाला नहीं है। ओके, अब देखिए आप कि यदि हम हम्म, कुछ शॉर्ट ट्रिक लगाने का कोशिश कीजिए कि ये जो है वैल्यू इसका हम फाइंड कर सकें। ओके, देखिए इस क्वेश्चन को करने के लिए क्या करना है, क्वेश्चन नंबर 109 यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स पॉलिनॉमियल हमें फाइंड करना था, तो a minus lambda equal to zero करके हमने सॉल्व किया इसको। तो देखिए कैसे सॉल्व होगा, a minus lambda equal to zero, one minus lambda minus one one minus one one minus lambda minus one and minus one minus one one minus lambda equal to zero, ये बना लिया इसका कैरेक्टरिस्टिक क्वेश्चन। इसके बाद मैंने इसको पूरा इस तरीके से सॉल्व कर दिया, आप लोग देख लो। और सॉल्व करने के बाद मेरे पास जो करेक्टर इसका सॉल्व करने के बाद lambda cube minus three lambda square equal to zero, तो करेक्ट ऑप्शन इसका क्या बन रहा है, टू बन रहा है। और आंसर की में भी इसका जो करेक्ट आंसर आया है वो क्वेश्चन नंबर 109 का ऑप्शन नंबर टू है। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, जो कि थ्री यहाँ पे जिस भी स्टूडेंट ने किया तो वो गलत है। तो इसमें देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, डन। चलिए इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 110 है। आपके पास कह रहा है कि sigma F I X I दिया गया है, sigma F I X I minus X I का स्क्वायर आपको दिया गया इतना, एन इक्वल टू इतना, तो आपको वेरिएंस की वैल्यू पूछी गई। देखिए इसका डायरेक्टली फार्मूला हुआ करता है आपके पास में, वेरिएंस का जो है डायरेक्टली इसका फार्मूला देखिए क्या होता है। हाँ तो देखिए वेरिएंस का फार्मूला लिखेंगे यहाँ पे, तो जो वेरिएंस ऑफ एक्स हुआ करता है that is equal to sigma of F I X I minus X I का स्क्वायर अपॉन कितना होता है सिग्मा एन। तो सिग्मा एन यहाँ पे कितना है, सिग्मा एफ आई यानी कि कितना है फिफ्टी है। ओके चलो इसको ठीक लिख दिया, कोई बात नहीं। माइनस एक्स बार यानी कि sigma F I X I minus N का होल स्क्वायर, ये समझ लो। चलो देखो ये कितना दिया आपके पास में, ये दिया आपके पास में दस हज़ार पचास। ओके होल डिवाइड बाई कितना जगह पचास माइनस ये कितना है इकतीस सौ है, और ये अपने पास में कितना हो जाए पचास का होल स्क्वायर। चलो इसको सॉल्व करते हैं तो ये कितना हो गया, ये हो गया अपने पास में एक हज़ार पाँच डिवाइड बाई पाँच। ओके एक one zero zero five divide by कितना हो गया फाइव माइनस ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, और तीन सौ दस में आप पाँच का डिवाइड दे दो, तीन सौ दस डिवाइड बाई पाँच, पाँच गुणे छः, छः पे तीस गया ये वन टू, तो कितना बना sixty two minus sixty two का होल स्क्वायर। ओके ठीक है, sigma F I X I upon X का होल स्क्वायर, चलो सही है। अब देखिए यहाँ पे इसको सॉल्व कर लीजिए, पाँच से कितने बार जाएगा, दो बार जाएगा, इधर पे जीरो बचेगा एक, तो दो सौ एक माइनस कितना हो गया थर्टी सिक्स, माइनस कर दीजिए तो ग्यारह में से छः गए पाँच, मतलब ऑप्शन जो एक मैच हो रहा है वन सेवेंटी फाइव मैच हो रहा है। ओके तो ऑप्शन देखिए कौन सा नंबर, क्वेश्चन नंबर 110 है, तो 110 का जो आंसर आएगा वो आएगा कितना, ऑप्शन नंबर वन हंड्रेड टेन। ओके, इसका ऑप्शन नंबर फोर दिया हुआ है। एक बार फिर से चेक करते हैं। हमको बोल रहा है कि वेरिएंस निकालना है, तो वेरिएंस में option number given option one. Okay, थोड़ा सा वेट कीजिए। 110 क्वेश्चन है ना, चलिए 110 क्वेश्चन का आंसर नंबर फोर बोला जा रहा है। एक बार फिर से चेक करते हैं। ऑप्शन नंबर फोर तो मेरे को कहीं से नहीं लग रहा है। 201 तो 201 तो इधर तक का आ गया था। वेरिएंस हमको पूछा गया है, तो वेरिएंस का फॉर्मूला तो ये होना चाहिए 175। ओके, स्टैंडर्ड डेविएशन अगर पूछता तो प्रॉब्लम होती। वेरिएंस में क्या दिक्कत हो रही है? 201 में से आपने 6 का स्क्वायर 36 को माइनस कर दिया है तो 175 आ रहा है। चेक करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में मेरे को थोड़ी सी प्रॉब्लम दिख रही है, मुझसे गलती यहाँ पे ये हुई है, मैंने यहाँ पे 62 लेना था। ओके, तो ये थोड़ी सी हमसे प्रॉब्लम हो गई यहाँ पे। फिर भी उसके बाद भी इसका आंसर नहीं आ रहा है, तो I think I think इसका कुछ इशू है इस क्वेश्चन में, तो मैं इसको चेक करके आपको अगले वीडियोस में अपडेट कर दूंगा। तो ओके गाइस, आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अगले जो क्वेश्चंस हैं इनको हम आपके लिए कल लेकर के आएंगे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।